हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ banana mocha pokora. तो ये बहुत ही टेस्टी है और ये आप चाय के साथ स्नैक्स भी बना सकते हैं। तो चलिए मैं शुरू कर देती हूँ। अभी हम कुकर में mocha को उबालने के लिए हमने डाल दिए हैं नमक और पानी के साथ एक सीटी दिलाएंगे। इस तरह से पानी को निकाल लेना है, अच्छे से पानी को निकाल लेना है। फिर हम मिक्सर मिक्सर के जार में पीसेंगे mocha, नारियल के टुकड़े, मिर्ची और जीरा हम इसमें डाल दिए हैं, हरी मिर्ची भी डाल दिए हैं। तो अभी हम पकौड़ों के लिए कटी हुई एक प्याज और लहसुन के तीन चार पीसेस हम टुकड़ा करके डाल दिए हैं और एक मुट्ठी धनिया पत्ता, दो चम्मच banana mocha और नमक हल्दी स्वाद अनुसार डालना है, आधी चम्मच धनिया जीरा पाउडर। उसके बाद हम बेसन डालेंगे। यह हमने तीन तीन चार चम्मच बेसन डाल दिए हैं। थोड़ा सा पानी डालेंगे, फिर थोड़ा सा ऑयल में हम पकौड़े बनाएंगे। और ऑयल काफ़ी कम है तो इसलिए हम इसे चारों तरफ हिलाएंगे, अच्छे से फ्राई करेंगे। तो मेरा banana mocha कैसे लगे दोस्तों ज़रूर बताइएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you so much.